आखिरकार कक्षा नवीं सीबीएसई बोर्ड का फाइनली जो सिलेबस है आ चुका है। नमस्कार, मैं डॉक्टर अजीत भारती आज फिर आपके लिए हिंदी विषय के अंतर्गत सीबीएसई बोर्ड कक्षा नौ विषय हिंदी कोर्स आ सत्र 2024-25। तो इसमें कौन कौन सी पुस्तक चली गई और कौन से पाठ हटा दिए गए, किनको जोड़ा गया है, हम विस्तार से सबके बारे में जानेंगे। तो चलो फिर शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखो रहेगा कि पाठ्यक्रम की पुस्तकें कौन सी रहेंगी, एनसीईआरटी की लग-, चलती हैं सीबीएसई बोर्ड में। तो आपका क्षितिज भाग एक, ये पुस्तक मेन पुस्तक होती है, दूसरी रहती कृतिका भाग दो, ये सहायक पुस्तक कहलाती है, और तीसरी होती है व्याकरण हिंदी और कोर्स आ। ध्यान रखना, जब भी आप मार्केट से व्याकरण की पुस्तक खरीदें तो आप उसे ये जरूर बताइएगा कि हिंदी कोर्स ए की दें, क्योंकि सीबीएसई बोर्ड में दो कोर्स चलते हैं, हिंदी कोर्स ए आ और बा। तो वहां पर आपको ये पुस्तक बतानी पड़ेगी और ये आपको आ बताना पड़ेगा, यानी दो चलती। यहाँ पर हम हिंदी कोर्स आ का सिलेबस लेकर आए हैं। तो चलो ये होगी आपकी तीन पुस्तकें। अब उसके बाद कक्षा नवीं के हिंदी कोर्स आ के अंतर्गत जिन पाठ, व्याकरण और लेखन भाग का अध्ययन करना है, यहाँ पर उनकी सूची प्रस्तुत की जा रही है, जिससे आपको समझना क्या होगा, आसान हो जाएगा। तो शुरू करते हैं। पहले आता है क्षितिज भाग एक। अब भाग एक क्यों लिखते हैं? चूंकि कक्षा नौ में भाग एक होता है और कक्षा दस में भाग दो, तो ये बात भी समझ में आ गई होगी। तो गद्य खंड में कौन कौन से पाठ आपको पढ़ने हैं, तो पहला पाठ दिया है पाठ नंबर वन, प्रेमचंद दो बैलों की कथा। फिर दूसरा पाठ है आपका राव सांकृत्यायन लासा की ओर। तीसरा पाठ है आपका श्यामाचरण दुबे उपभोक्तावाद की संस्कृति। फिर तीसरा है जाबिर हुसैन सांवले सपनों की याद। पांचवा रहेगा हरिशंकर परसाई प्रेमचंद के फटे जूते। और आपका छठवां है महादेवी वर्मा मेरे बचपन के दिन। तो आपके क्षितिज खंड में कुल कितने पाठ पढ़ने हैं? छह पाठ पढ़ने हैं। अब उसके बाद आता है आपका काव्य खंड। तो काव्य खंड के अंतर्गत पाठ नंबर है सात, कबीर की साखियां और शब्द। फिर आपका पाठ नंबर आठ ललद्यत, जिसकी कवित्री हैं वाक नहीं, ललद्यत कवित्री हैं, वाक पाठ का नाम है। फिर पाठ है आपका नौ रसखान के सवैये। पाठ दस माखनलाल चतुर्वेदी और कविता का नाम है कैदी और कोकला। उसके बाद है पाठ ग्यारह सुमित्रा नंदन पंत, उनकी कविता का नाम है ग्रामश्री। उसके बाद आता है आपका पाठ बारह सर्वेश्वर दयाल सक्सेना और कविता का नाम है मेघा। और पाठ आपका तेरह एवं अंतिम पाठ राजेश जोशी, तो कविता का नाम है बच्चे काम पर जा रहे। तो इस तरह से आपके काव्य खंड में हो गए पाठ सात से लेकर तेरह तक। कुल आपको क्षितिज में तेरह पाठ पढ़ने हैं। अब आता है आपका कृतिका। तो कृतिका में आपका देखो पहला दिया हुआ है इसमें इस जल प्रलय में फणीश्वर नाथ रेणु, तो पाठ का नाम है इस जल प्रलय में। फिर आपका दूसरा है पाठ मेरे संग की औरतें, जिसकी लेखिका है मृदुला गर्ग। और पाठ है आपका तीसरा रीढ़ की हड्डी, जिसके लेखक हैं जगदीश चंद्र माथुर। तो कृतिका में कुल तीन ही पाठ हैं और तीनों में से एक एक प्रश्न पूछा जाता है और परीक्षा में दो कोई करने होते हैं। फिर आता है व्याकरण में, तो व्याकरण में आपका रहेगा शब्द निर्माण। शब्द निर्माण के अंतर्गत रहता है उपसर्ग, प्रत्यय और समास। अब उसके पश्चात आता है फिर आपका दूसरा, तो दिया अर्थ की दृष्टि से वाक्य के भेद। तो यहाँ पर वाक्य के भेद अर्थ की दृष्टि पर पढ़ेंगे। फिर तीसरा अलंकार, तो अलंकार में आपका रहेगा शब्दालंकार, जिसमें शब्दालंकार के अंतर्गत तीन अलंकार, अनुप्रास, यमक, श्लेष। तो इसी में बदलाव हुआ है। पिछली बार चार अलंकार थे, एक तो अनुप्रास, यमक और रूपक, उपमा। तो इस बार, पिछली बार क्या थे, शब्दा अर्थात दोनों अलंकार थे। इस बार उन्होंने यानी 2023-24 में शब्दा अलंकार और अर्थालंकार दोनों थे। इस बार क्या है, इन्होंने जो शब्दालंकार रखा है अर्थालंकार को कर दिया कक्षा 10 में। तो यहाँ पर बदलाव हुआ कि चार की जगह तीन अलंकार हो गए हैं और इसमें से दो अलंकार हटा दिए गए हैं, उपमा, ए, रूपक और उपमा, और एक नया अलंकार जुड़ गया श्लेष अलंकार। तो ये एक बदलाव हुआ। उसके बाद आते हैं फिर लेखनकार। तो लेखनकार में आपका अनुच्छेद रहने वाला है। दूसरा आपका पत्र लेखन रहेगा, पत्र लेखन में दोनों रहेंगे, औपचारिक और अनौपचारिक पत्र। फिर उसके बाद है तीसरा ईमेल लेखन अथवा लघु कथा, तो ईमेल लेखन रहेगा साथ में अथवा में लघु कथा रहेगा। चौथा आपका होगा संवाद लेखन अथवा सूचना लेखन। तो ये हो गया आपका लेखन कार्य में। तो लेखन कार्य में इस बार कोई बदलाव नहीं हुआ है। फिर अब आते हैं आपका निम्नलिखित पाठों से नहीं पूछे जाएंगे, यानी निम्नलिखित पाठों से नहीं पूछे जाएंगे किसी प्रकार के प्रश्न। तो किससे नहीं पूछे जाएंगे, तो आपका क्षितिज में पहले देख लेते हैं, काव्यखंड में देखते हैं। पहला है आपका पाठ में दिया है कि केदारनाथ अग्रवाल चंद्रगहना से लौटती बेर, इससे कोई भी प्रश्न, यानी ये जो अब मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं, ये क्या सारे पाठ कोर्स से इस साल हटा दिए गए हैं। दूसरा है चंद्रकांत देवताले यमराज की दिशा, इसे भी हटा दिया गया है। फिर गद्य खंड में आते तो गद्य खंड में हजारी प्रसाद द्विवेदी एक कुत्ता और एक मैना, इसको हटा दिया गया है। फिर पाठ आता है चपला देवी, तो नाना साहब की पुत्री देवी मैना को भस्म कर दिया गया, इसे पाठ से हटा दिया गया। तो गद्य खंड में कुल चार पाठ हटा दिए गए जिन्हें हम इस साल नहीं पढ़ेंगे। फिर आता है कि निम्नलिखित पाठों से प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे, किसमें, कृतिका में। तो कृतिका में कौन कौन से पाठ हटे हुए हैं, पहला है माटी वाली, जिसके लेखक हैं विद्यासागर नौटियाल, और फिर दूसरा है किस तरह आखिरकार मैं हिंदी में आया शमशेर बहादुर सिंह। तो ये दो पाठ आपके इस वर्ष कृतिका से भी हटा दिए गए, पिछली बार भी ये हटे हुए थे। इस तरह से कृतिका में इस साल कोई परिवर्तन नहीं किया गया है।
अब आता है आप, तो ये हो गया समाप्त। तो इस वर्ष सिर्फ क्या बदलाव क्या हुआ, अलंकार में बदलाव हुआ है कि पिछली बार चार अलंकार थे, इस बार तीन ही अलंकार रह गए, रूपक और उपमा हटा दिए गए, उसकी जगह श्लेष अलंकार को रख दिया गया। तो इसमें बदलाव हुए इतनी जितने मैंने आपको क्षितिज कृत का व्याकरण और लेखनकार में जो जो भी बताए हैं, यही इस साल परीक्षा में पूछे जाएंगे और इन्हीं का हम अध्ययन करेंगे। इसके बाद हम आपके लिए इस पाठ का पाठ्यक्रम भी प्रस्तुत करेंगे कि किस तरह से परीक्षा में उसका जो अंक भार विभाजन अर्थात परीक्षा का जो प्रश्न पत्र का पैटर्न होगा वो हम पाठ्यक्रम के साथ भी बताएंगे। यहाँ पर हमने आपको पुस्तकों के नाम, पाठ और पाठ में कौन से चैप्टर हटाए गए, जोड़े गए, वो आपके सामने प्रस्तुत किया। अगर उसके पश्चात भी किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो कमेंट करके हमें अवश्य बताइएगा। इसी तरह कक्षा 10वीं की भी हमने बताया और उसकी लिंक इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो फिर आज के लिए इतना ही, अब हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।